नमस्कार, खेत खजाना में आपका स्वागत है। आज गुरुवार का दिन है और जुलाई की तारीख है 27। सरसों के अंदर तेजी का मोमेंटम बना हुआ है, तेजी का माहौल बना हुआ है। इंटरनेशनल मार्केट का बेशक थोड़ा सपोर्ट कम है, आज आज के लिए ही कम था। आज केएलसी में कोई ज़्यादा ताकत नहीं दिखी, लेकिन सोया परिवार का जो मामला है, सोया कॉम्प्लेक्स का, वो थोड़ा तेजी की तरफ है और सरसों का बाजार भी तेजी की तरफ ही दिखाई दे रहा है। विस्तार से बात करें उससे पहले आपसे निवेदन कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकॉन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि वीडियो अपलोड होते ही सबसे पहले आप तक पहुंचे। सरसों का बाजार आज सुबह जब बाजार खुल रहा था तो ऐसे लग रहा था कि बाजार स्टेबल रहेगा और बाजार में कोई बड़ी तेजी या कोई सुधार होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। यहां तक कि कोटा गोयल प्रोटीन्स के ग्रुप ने तो पच्चीस रुपए का बाजार तोड़ भी दिया था। कल देर शाम को उनका भाव, गोयल प्रोटीन्स का जो प्लांट है उन कोटा में, उन, उन्होंने सरसों खरीद का भाव सत्तावन सौ पच्चीस रुपये कर दिया था, जो कल दोपहर तक जो है सत्तावन सौ छप्पन सौ छप्पन रुपये तक का भाव था। तो करीब करीब सवा सौ रुपये तक का उन्होंने सुधार कर दिया। और आज सुबह उन्होंने बाजार खुलते ही पच्चीस रुपये बाजार तोड़ दिया और बाजार रह गया सत्तावन सौ रुपये। उससे ऐसे लग रहा था कि बाजार स्टेबल खुलेगा, बाजार में तेजी नहीं आएगी। लेकिन जैसे जैसे बाजार खुलने का टाइम होता चला गया और थोड़ा थोड़ा बाजार खुलने लगा तो दिल्ली और चरखी दादरी लाइन स्टेबल खुली, टोंक निवाई लाइन भी स्टेबल खुली और जो दूसरी आपकी जयपुर लाइन है वहां पर बाजार पचास रुपये तेज हुआ। इसी तरह आपका जो सलोनी प्लांट है वहां पर भी बाजार पचास रुपये तेज हुआ। कुछ मंडियों के अंदर भी भाव तेज हुए हैं, पच्चीस पच्चीस रुपए से लेकर के पचास रुपए तक, कुछ एक में सौ रुपए तक का भी भाव बढ़ा है। तेजी का माहौल बना हुआ है। आप जानते हैं कि काला सागर बंदरगाह से व्यापार बाधित हो रहा है, आयात निर्यात ठप है, कुछ भी लेना देना नहीं हो रहा है। और जब से यूक्रेन ने रूस पर हमला किया है उसके बाद तो ज़्यादा सख्ती बरती जा रही है पुतिन द्वारा। और जो थोड़े बहुत जो रास्ते थे, कुछ बंदरगाहें थी जहां से कुछ लेन देन हो सकता था, वो सब रास्ते पुतिन साहब ने बंद कर दिए। और इसलिए बाजार में जो खाद्य तेलों को लेकर के संकट बना हुआ है। खाद्य तेलों के बारे में लोगों की ये धारणा है कि आने वाले समय के अंदर, क्योंकि त्योहारी सीजन आने वाला है और त्योहारी सीजन के अंदर खाद्य तेलों की मांग बढ़ने वाली है, तो आपूर्ति तंग हो सकती है। इसीलिए लोगों ने या बड़े व्यापारियों ने इसका बड़े स्तर पर व्यापार कर दिया है। अकेले इस महीने के अंदर, जुलाई के इस पच्चीस छब्बीस दिनों के अंदर जो खाद्य तेलों का आयात है वो लगभग लगभग 18 लाख टन हो चुका है। जो हमारी एवरेज है 11 लाख टन के आसपास हमारी एवरेज है, हर महीने हम इतना आयात करते हैं, लेकिन ये इस बार 60 परसेंट से ज़्यादा का आयात बढ़ गया है। ये सब चीज़ें, सब रिपोर्ट्स हमारे डेली बुलेटिन अखबार में प्रकाशित हो रही हैं। और आज मेरी टीम ने, मेरी एडिटोरियल टीम ने मुझे ये विशेष रूप से आप सब लोगों को ये बताने के लिए निर्देशित किया है कि उस डेली बुलेटिन की सदस्यता पाने के लिए एक बहुत अच्छा और बहुत सस्ता सा एक पैकेज तैयार किया गया है। वो हमारे इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारा मोबाइल नंबर, क्षमा करें व्हाट्सएप नंबर अवेलेबल है। आप व्हाट्सएप पे सीधे संपर्क करके अपना डिटेल पूछ सकते हैं, रेट पूछ सकते हैं। अलग अलग तरह के पैकेज हैं, आपको क्या कुछ चाहिए, केवल अखबार चाहिए या कुछ और कुछ मंडियों के भाव भी चाहिए या तेजी मंदी की रिपोर्ट चाहिए, जो कुछ भी आपको चाहिए उसके अलग अलग पैकेज बना दिए गए हैं, वो आपको सारी सुविधाएं आपको इसमें मिलेगी। तो सरसों के बाज़ार के अंदर इसीलिए तेजी का माहौल बना हुआ है। और तेजी के जो दो कारण मैंने आपको और भी बताए थे कि एक पहला कारण ये है कि सरसों की जो क्वालिटी वाली सरसों है उसकी अवेलेबिलिटी कम हो गई है, इसलिए जो है बाज़ार तेज हो रहा है पर्टिकुलर जयपुर साइड का। और भरतपुर का बाज़ार इसलिए कमज़ोर है, हालांकि आज बाज़ार भरतपुर का भी काफ़ी बढ़ करके खुला है, तो भरतपुर के अंदर भी जो मिलें हैं वो बहुत कम चल रही हैं और उनके द्वारा खरीदी कमज़ोर हो रही है, इसलिए भरतपुर का भाव धीरे धीरे बढ़ रहा है। बिनौला तेल और सूरजमुखी तेल और मूंगफली तेल, इनके अंदर कोई कमजोरी दिखाई नहीं देती है। हालांकि आज मूंगफली तेल राजकोट का भाव पच्चीस रुपये प्रति दस किलो टूटा है, उन्नीस सौ रुपये रह गया है भाव। सरसों तेल का भाव एक हज़ार एक हज़ार सोलह सत्रह रुपये हो गया है और इसका एक्सपेलर का भाव जयपुर का, और यहाँ जो खल का भाव है आज सत्ताईस सौ रुपये है प्रति क्विंटल। और मूंगफली तेल जैसा मैंने बताया उन्नीस सौ रुपये राजकोट का भाव है। बिनौला तेल कड़ी का भाव नौ सौ पैंतीस रुपये है प्रति दस किलो। और सनफ्लावर के के भाव में भी अच्छी तेजी बनी रहने की संभावना है। ये सनफ्लावर ही हमारे पास यूक्रेन से आता है सबसे ज़्यादा और वहीं से रास्ता बाधित है। आज नरमा कपास के भाव के अंदर सौ रुपये तक का सुधार देखने को मिल रहा है। बाजार कहीं पचास रुपये बढ़ा है, कहीं सौ रुपये भी बढ़ा है, कहीं बहत्तर सौ रुपये का भाव है, कहीं बहत्तर सौ पचास रुपये तक का भी भाव दिखाई दिया है। कल सत्तर सौ सात हज़ार इकहत्तर सौ के आसपास कारोबार दिखाई दे रहा था। आइए कुछ मंडियों के भाव देख लेते हैं। आज भरतपुर, जैसा मैंने आपको बताया कि कुछ तेज खुला है, आज भरतपुर का भाव है चौवन सौ इकसठ रुपये। जयपुर अट्ठावन सौ पच्चीस रुपये का भाव हो गया है। मैंने मेरा जो टारगेट था, लक्ष्य था, मैंने आपको बताया था कि हमारा टारगेट एक बार पाँच हज़ार नौ सौ पच्चीस को दोबारा टच करना है। हम उससे केवल मात्र सौ रुपये पीछे हैं। और ये भी कहा था कि आपको कि इसी हफ्ते के अंदर ये लक्ष्य हासिल हो सकता है और उसके हम बिल्कुल करीब पहुंच गए हैं। पाँच हज़ार आठ सौ पच्चीस रुपये जयपुर का भाव आ गया है। दिल्ली सत्तावन सौ रुपये, चरखी दादरी छप्पन सौ पचास रुपये, खेरली मंडी चौपन सौ पचासी रुपये, नड़वई चौपन सौ साठ रुपये, बरवाला तिरपन सौ पचास रुपये, हिसार पाँच हज़ार दो सौ पचास रुपये, हिंडौन पाँच हज़ार पाँच सौ पच्चीस, गंगानगर पाँच हज़ार तीन सौ पैंतीस और गंगापुर पाँच हज़ार चार सौ सत्तर, अलवर पचपन सौ पचास, सुमेरपुर छप्पन सौ पंद्रह, कोटा इक्यावन सौ, सिरसा बावन सौ तीस, बीकानेर इक्यावन सौ पचास, नागौर इक्यावन सौ, खैरथल मंडी पचपन सौ पचास, संगरिया तिरपन सौ चौदह, नौर मंडी तिरपन सौ बीस, गोलूवाड़ा तिरपन सौ दो, जोधपुर छप्पन सौ पंद्रह, आदमपुर चौवन सौ चालीस और ऐलनाबाद में भाव रहा तिरपन सौ चौंतीस रुपये। आज सलोनी का जो भाव है कोटा का वो हो गया है बासठ सौ रुपये, पचास रुपये बढ़ गया है। अलवर का भाव हो गया है छह हजार दो सौ पचहत्तर रुपये, डिगनेर का भाव है छह हजार दो सौ पचहत्तर रुपये और शमशाबाद का भाव है छह हजार दो सौ पचास रुपये सलोनी। आज इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक।